अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel Zayka India. खिले खिले खुशबूदार चावल और नर्म मुलायम गोश्त, यही पहचान है एक बेहतरीन बिरयानी की। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे बहुत ही लजीज और इंस्टेंट हैदराबादी चिकन बिरयानी। आप भी इस चिकन बिरयानी को बहुत आसानी से अपनी किचन में बना सकते हैं। तो आइए देख लेते हैं हमने इसे किस तरह से बनाया है। तो सबसे पहले बासमती चावलों को धोकर 40 मिनट के लिए भिगोकर रख देंगे और तब तक हम चिकन का मसाला रेडी कर लेंगे। ये हमने 400 ग्राम प्याज को छीलकर इस तरह से स्लाइसेस में काट कर लिया है। अब हम इन्हें इस तरह से अलग अलग कर लेंगे और अब इन प्याज के स्लाइसेस को तेज़ गरम तेल में डालकर गोल्डन कलर का होने तक फ्राई कर लेंगे। फ्लेम को मीडियम टू हाई रखेंगे। प्याज को बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है। जब प्याज सुनहरे कलर की होनी शुरू हो जाएगी, देखिए इस तरह से इसे हम तेल से निकालकर प्लेट में ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब एक ग्राइंडिंग जार में डालेंगे 10 से 12 लहसुन के जवे, 2 से 3 इंच का अदरक और 5 से 6 हरी मिर्च। अब थोड़ा सा पानी डालकर इन्हें पीस कर पेस्ट बनाकर एक साइड में रख लेंगे। अब जिस तेल में हमने प्याज को फ्राई किया था उसी तेल में डालेंगे एक किलो अच्छे से वॉश किया हुआ चिकन। साथ ही डालेंगे एक तेज़पत्ता, एक दालचीनी की स्टिक, पाँच हरी इलायची, पंद्रह काली मिर्च, सात लौंग, एक चक्रफूल, एक बड़ी इलायची और एक जावित्री का फूल। और ये अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट है, ये भी डाल देंगे। साथ ही डालेंगे किसी भी ब्रांड का दो चम्मच बिरयानी मसाला, 200 ग्राम दही है, ये डाल देंगे। अब तली हुई प्याज डालेंगे, थोड़ी सी बचा लेंगे गार्निशिंग के लिए। और ये तीन कटे हुए टमाटर, चार लंबाई में कटी हुई हरी मिर्च और दो नींबू के स्लाइसेस हैं, ये डाल देंगे। अब इसके अलावा डालेंगे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच भर के नमक डालेंगे। अब एक मुट्ठी कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे, एक मुट्ठी कटा हुआ पुदीना डालेंगे। अब इन सब मसालों को चिकन में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब चिकन को पकने के लिए गैस चूल्हे पर रख देंगे। चिकन में पानी बिल्कुल नहीं डालना है, ये अपने ही मॉइस्चर में और दही में पक जाएगा। बस हमें 50 परसेंट तक इसे पकाना है, बाकी 50 परसेंट चावलों को दम करते वक्त पक जाएगा। अब दूसरे चूल्हे पर चावलों को बॉयल करने के लिए हमने चावल का तीन गुना पानी बॉयल होने के लिए रख दिया था। पानी में बॉयल आते ही हम इसमें डाल देंगे एक तेज़पत्ता, दो हरी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा, दो कटी हुई हरी मिर्च, थोड़ा सा कटा हुआ धनिया और पुदीना और एक नींबू का स्लाइस। और अब तीन चम्मच नमक डाल देंगे। पानी में अच्छे से बॉयल आ रहा है। अब हम भीगे हुए चावल डालकर पाँच मिनट तक हाई फ्लेम पर पकाएँगे। चावलों को हमें सेवेंटी परसेंट तक यानी कि एक कनी कच्चे रहने तक कुक करना है। और जब ये इस स्टेज पर आ जाए, ये देखिए एक कनी कच्चे हैं, अब हम इन्हें छान लेंगे यानी कि इनका पानी अलग कर देंगे। अब इधर ये चिकन कोरमा भी पक्का रेडी हो चुका है। मसाले ने तेल छोड़ दिया है, चिकन अच्छे से भुन गया है। अब इस चिकन कोरमे के ऊपर चावलों को सभी साइडों में फैलाकर डाल देंगे, ये देखिए इस तरह से।
और अब चावलों के ऊपर डालेंगे थोड़ा सा फ़ूड कलर, दूध में भीगा हुआ ज़ाफ़रान डालेंगे, तली हुई प्याज डाल देंगे जो हमने बचा कर रखी थी, दो से तीन चम्मच देसी घी डालेंगे और अब कटा हुआ थोड़ा सा धनिया और पुदीना डालेंगे। और अब हांडी के किनारों पर आटा या गीला कपड़ा लगाएँगे और ढककर ऊपर से कोई भारी चीज़ रख देंगे ताकि स्टीम बाहर ना निकले। और अब बिरयानी को 20 मिनट के लिए दम पर रखेंगे, पहले 5 मिनट हाई फ्लेम पर ताकि चावलों में स्टीम बन जाए और उसके बाद 20 मिनट तक लो फ्लेम पर दम करेंगे। अब तकरीबन 40 मिनट के बाद हम बिरयानी को खोलकर चेक करेंगे तो ये हमारी बहुत ही मज़ेदार और खुशबूदार हैदराबादी चिकन बिरयानी बनकर रेडी हो चुकी है। अब हम हांडी के एक किनारे से चम्मच चलाकर चावलों को खोल देंगे। आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया बिरयानी बनकर रेडी हुई है। अब हम इसे सर्विंग प्लेट में निकाल कर सर्व कर लेंगे। इस मसालेदार बिरयानी को आप रायते और सलाद के साथ सर्व करिएगा, बहुत मज़े की लगती है। हमें उम्मीद है ये लजीज बिरयानी की रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अपना फीडबैक हमारे साथ शेयर कीजिएगा। चैनल को वन टाइम सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।